हेलो स्टूडेंट्स, UP Board छात्र के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर निकल के आई है, जिसको कि मैं आपको बताने वाला हूं। आपको मैं बता दूं कि class 10th के बारे में बोर्ड ने तो पहले ही सारा डिसीजन ले लिया था। क्या डिसीजन ले लिया था कि class 10th के बच्चों को प्रमोट करने के लिए किन किन क्राइटेरिया का यूज़ किया जाएगा। तो UP Board ने बताया था कि क्लास 9th के रिजल्ट को देखा जाएगा, class 10th के रिजल्ट को देखा जाएगा। मैंने इसके बारे में पहले ही वीडियो बना दिया है, आप वहाँ से देख सकते हैं। उससे पहले और मैं आगे बता दूं कि UP Board की मीटिंग के बाद class 12th के बारे में क्या डिसीजन लिया गया है उसके भी बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ 10th के परसेंटेज कितना जाएगा और किस हिसाब से बच्चों को प्रमोट किया जाएगा, इन सारे न्यूज़ को हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। मैं बता दूं, आप इस वीडियो को थोड़ा शेयर कर दें कि उन बच्चों के पास भी वीडियो चला जाए जो बच्चे अभी तक इस वीडियो के बारे में नहीं जानते हैं या फिर इस इन्फॉर्मेशन के बारे में नहीं जानते, वो इंतजार कर रहे हैं कि 20 मई की मीटिंग के बाद आखिर में हुआ क्या बोर्ड के एग्जाम में। तो मैं आपको सबसे latest update में बता रहा हूं कि latest update आज की क्या है, जो कि आपको मैं पूरे आर्टिकल के साथ दिखाऊंगा।
यहाँ पर देखिए UP Board की सबसे मेन वेबसाइट पर यहाँ देखते हैं आज की latest update क्या है। जैसा कि पता है आप लोगों की आज मीटिंग होने वाली थी। देखते हैं मीटिंग होने के बाद जो UP Board के मेन वेबसाइट है उस पर क्या सबसे latest update आई है। यहाँ पर जब सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर दिख रहा है आपको कि सबसे ऊपर जो है 17 तारीख की अपडेट लिखी हुई है, लेकिन थोड़ा सा और हम नीचे आए तो यहाँ पर 18 तारीख की अपडेट लिखी हुई है। लेकिन और हम नीचे आते हैं, नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पर, यहाँ पर लिखा हुआ है 2021 की बोर्ड परीक्षाओं की वायरल हुई फर्जी समय सारणी के संबंध में, मतलब ये 17 तारीख की सबसे latest update है। यहाँ पर जो मेन वेबसाइट पर जो है अभी तक आज की कोई भी अपडेट नहीं है, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको कुछ न्यूज़पेपर की कटिंग दिखाता हूँ जिसमें कि आज का जो latest update है उसमें क्या अनुमान लगाया जा रहा है कि मीटिंग के बाद क्या-क्या उस मीटिंग में हो सकता है, क्योंकि मीटिंग के अंदर की खबर अभी बाहर नहीं निकल के आई है। जो ही वो आते हैं मैं आपको बताता हूँ। लेकिन यहाँ पर देखिए मैं कुछ आपको आर्टिकल दिखाता हूँ, उसमें क्या दिख-, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर कब की न्यूज़ है, 5:30 बजे की ये न्यूज़ दिख रही है आपको, 5:30 बजे की न्यूज़ है। इस न्यूज़ आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ UP board exam 2021 live updates, UPMSP likely to take final decision today on exam date sheet. मतलब कि आज जो मीटिंग हुई है उसमें क्या, अ, अपडेट है मैं उसको इसमें दिखा रहा हूँ आपको। लिखा हुआ है UP board class 10th 12th exams 2021 live. इस वाले पोर्शन में देखिए, इस वाले पोर्शन में क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है according to a report by news 18 the Uttar Pradesh Madhyamik Shiksha Parishad will hold a meeting today. आज क्या होने वाली थी, मीटिंग होने वाली थी। उसमें क्या हुआ, and take the final call on the upcoming board exam. आने वाले बोर्ड एग्जाम में क्या फाइनल डिसीजन लिया गया है वो यहाँ पर, अ, बताया जा रहा है। While postponing the exams the UP board has said that the official will review the situation again the twenty May. क्योंकि आज मीटिंग था तो इसमें लिखा हुआ है। सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर लिखा हुआ है, नीचे मैं दिखाता हूँ, यहाँ, यहाँ आइए, लिखा हुआ है इस वाले पोर्शन में, इस वाले पोर्शन में देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि अदर स्टेट की तरह अब UP Board भी class 10th की एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया है और assessment based internal marking including pre board, pre board के आधार पर असेसमेंट के नंबर दिए जाएंगे और साथ ही साथ नाइन्थ के भी मार्क जुड़ेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया था। ये भी अभी है। हाँ, मीटिंग के में अभी 12th के बारे में क्या लेटेस्ट अपडेट आई है यहाँ पर तो आपको पता चला कि 10th के बारे में अभी कोई भी वो बात नहीं बताई है मीटिंग में। फ़िलहाल सिर्फ वही है बात कि ट्वेल्थ, 12th के प्री बोर्ड्स और नाइन्थ के मार्क्स ऐड होंगे और वो आपको अपलोड होंगे। तो यहाँ पर एक जो चीज़ें हैं, ये 10th के बारे में न्यूज़ थी आपकी। 12th के बारे में क्या अपडेट निकाल के आता है मैं आपको उस भी न्यूज़ में दिखा रहा हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ UP Board ने बढ़ाई 10वीं छात्रों के नंबर अपलोड करने की तारीख, तो ठीक है, तो बढ़ाई थी, लेकिन यहाँ पर 12th के बारे में क्या कहा गया है यहाँ पर देखिए आपको लिखा हुआ है बारहवीं के छात्र जारी रखें अपनी तैयारी, मतलब कि अभी भी जो लेटेस्ट अपडेट निकल के आई है इसमें 12 के बारे में भी कोई भी अपडेट नहीं बताया गया है। क्या लिखा हुआ है, बारहवीं के छात्र जारी रखें अपनी तैयारी, मतलब कि वो ये नहीं समझे कि उनकी भी board exam cancel हो जाएगा। अब उनके बारे में कोई भी ऐसा इन्फॉर्मेशन स्कूल से नहीं मांगा हुआ। लिखा हुआ जहाँ एक तरफ हाई स्कूल के स्टूडेंट को प्रमोट करने का कवायद तेज़ी से कर दी गई है, मतलब कि उनको प्रमोट करने की प्रोसेस तेज़ी से बढ़ाया जा रहा है, पर डे लेटेस्ट अपडेट और स्कूल पर प्रेशर दिया जा रहा है कि आप लोग अपने डाटा को तुरंत अपलोड करें। वहीं दूसरी ओर इंटर के बोर्ड छात्रों के सामने अभी भी असमंजस की स्थिति है, मतलब कि इंटर वाले बच्चे अभी ये नहीं पता कर पा रहे कि उनका एग्जाम होगा या फिर नहीं होगा, किस हिसाब से प्रमोट करेंगे, क्योंकि उनके सामने बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी हैं। ऐसे में 12th के छात्रों के लिए यही सलाह है कि वो अपनी तैयारी करते रहें। तो ये अभी ये है न्यूज़ की 12th वाले अपनी तैयारी करते रहे, उनके बारे में अभी कोई भी अपडेट निकल के नहीं आई है। तो इस न्यूज़ में इतना ही था कि आज मीटिंग में क्या हुआ है। तो मीटिंग में ही बस 10th वाले को प्रमोट करने की बात की गई है और ट्वेल्थ, 12th वाले पर अभी कोई भी डिसीजन नहीं लिया गया। तो आशा करते हैं यह न्यूज़ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। आप लोग टेंशन न लें, अभी जो भी स्कूल से इन्फॉर्मेशन मांगी जा रही है वो देते रहें और अपडेट के लिए हमसे जुड़े रहें। 12th की भी जो भी इन्फॉर्मेशन आती है मैं आपको देता रहूँगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।